जय हिंद स्टूडेंट्स, मेरा नाम है डॉक्टर सौम्या गुप्ता और आज मैं लेकर आई हूँ एक नया टॉपिक जो कि होने वाला है टिश्यूज़। टिश्यूज़ को अच्छी तरह से समझने से पहले हम दो चीज़ों का बहुत अच्छे से ध्यान रखेंगे। सबसे पहली चीज़ ये कि ये जो चैप्टर है वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। इसीलिए हम इसको विजुअलाइज करते हुए चलेंगे स्टार्टिंग से लेकर एंड तक। आप पूरा लेक्चर देखें जिससे कि कंसेप्ट्स काफ़ी अच्छे से क्लियर हो पाए। तीन से चार क्वेश्चन आराम से इससे बनते हैं, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये कि आप स्क्रीन के दूसरी साइड तो बैठे हुए हैं, लेकिन आपको एक एक शब्द को, एक एक जो टर्मिनोलॉजी है उसको मेरे साथ में दोहराना पड़ेगा, जिससे आप उसको अच्छी तरह से समझ पाएँ, अच्छी तरह से दिमाग में रख पाएँ। क्योंकि आखिरी में हमारे पास जब रिविजन का टाइम होता है तब हम सिर्फ उन टर्मिनोलॉजीज़ के भरोसे अच्छी तरह से अपना एग्जाम निकाल पाएँ। अभी अच्छे से याद करते हुए चलेंगे तो बाद में काफ़ी कम दिक्कत आने वाली है, ठीक है। तो अब शुरू करते हैं। तो हम आज क्या पढ़ने वाले हैं? सबसे पहले हम ये पढ़ेंगे कि टिश्यूज़ होता क्या है। हम समझेंगे टिश्यूज़ कैसे बने होते हैं, क्या क्या डिफरेंस होता है डिफरेंट डिफरेंट टिश्यूज़ में, ठीक है। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक होगा उसमें हम पढ़ेंगे कि एनिमल एंड plant tissues में क्या डिफरेंस है। नेक्स्ट टॉपिक में आज का हम अपना बेसिक जो टॉपिक है उसको कवर करेंगे, जो कि होने वाला है plant tissues, ठीक है। चलिए, तो अब हम ये समझते हैं कि ये टिश्यू होता क्या है। जब हमने पिछली क्लास में सेल पढ़ा था तब हमने ये समझा था कि सेल हमारी एक बेसिक स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट होती है। हमने सेल थ्योरी को समझा था। हमने एक बेसिक क्लासिफिकेशन पढ़ा था जिसमें हमने ये समझा था कि एक यूनिसेलुलर काइंड ऑफ ऑर्गेनिजम्स होते हैं और एक मल्टीसेलुलर काइंड ऑफ ऑर्गेनिजम्स होते हैं। जो यूनिसेलुलर काइंड ऑफ ऑर्गेनिजम्स होते हैं उसमें एक ही सेल होता है जो पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म बना रहा होता है, राइट। यहाँ पे हम देख रहे हैं अमीबा का एग्जाम्पल, राइट। अमीबा एक यूनिसेलुलर का एक बहुत कॉमन एग्जाम्पल था। इसी में एक ही ऑर्गेनिज्म होता है जो कि पूरा का पूरा अपना सारे फंक्शंस कर रहा होता है, जैसे कि रेस्पिरेशन, एक्सक्रीशन, लोकोमोशन सब एक ही सेल कर रहा होता है। इसीलिए हमने बोला था इसे यूनिसेलुलर। लेकिन अगर हम हमारी बात करें ह्यूमंस, तब इसमें बहुत सारे अलग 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 काइंड ऑफ टिश्यूज होते हैं। अब इसका क्या मतलब है? अलग अलग का मतलब, जैसे सपोज मैंने एक एग्जाम्पल बताया था जिसमें स्कूल में एक इवेंट चल रहा था, वहाँ पे अलग अलग ग्रुप्स थे, ठीक है। एक रंगोली का ग्रुप था जिसमें रंगोली जिस जिन बच्चों को बहुत अच्छे से बनानी आती है वो लोग रंगोली बना रहे थे, जिन लोगों को बहुत अच्छे से डांस करना आता है वो डांस टीम में थे, सिंगिंग वाले सिंगिंग टीम में थे। सब लोग अपने अपने ग्रुप्स में स्पेशलाइज थे। अगर मैं रंगोली वाले को बोल दूँ कि तुम जाके डांस कर लो तो वो अच्छे से कर पाएगा क्या? नहीं ना। सारे ग्रुप्स अलग अलग, जैसे ऐसे ही हम कंसिडर कर सकते हैं कि अलग अलग बच्चों के ग्रुप को हमने कंसिडर कर लिया टिश्यू, ठीक है।
एक ग्रुप को हमने कंसिडर कर लिया इस चीज़ के लिए स्पेशलाइज्ड टिश्यू, एक ग्रुप को कंसिडर कर लिया दूसरी चीज़ के लिए स्पेशलाइज्ड टिश्यू। अब क्या होता है कि मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स में इसी तरह से स्पेशलाइज्ड ग्रुप्स प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए काम बहुत एफिशिएंट हो जाता है, जो हमारा इवेंट है स्कूल का बहुत एफिशिएंटली हो जाएगा। अब मैंने क्या बोला यहाँ पे कि सेल्स के ग्रुप बने हुए हैं अलग-अलग, राइट। हमने एक एक बच्चे को एक एक सेल कंसिडर कर लिया, अब वो ग्रुप्स बने हुए हैं। लेकिन अगर ऐसा हो कि एक मैंने बाल का सेल ले लिया, एक मैंने स्टमक का सेल ले लिया, एक मैंने हार्ट का सेल ले लिया, इनका भी एक ग्रुप बना दिया, तो क्या हम उस ग्रुप को टिश्यू बोल सकते हैं? नहीं, हम उस ग्रुप को टिश्यू नहीं बोल सकते, क्योंकि टिश्यू जो सेल्स का बना होता है वो सेल्स स्ट्रक्चरली और फंक्शनली सेम होते हैं, सिमिलर होते हैं। रंगोली बनाने वाले सारे बच्चे एक जैसे होंगे जो रंगोली बनाने में बहुत अच्छे होंगे, डांस करने वाले सारे डांस में बहुत अच्छे होंगे, तो उनको एक टिश्यू बोला, इसको अलग टिश्यू बोला, ठीक है। तो मतलब टिश्यू का मतलब क्या हुआ, एक ग्रुप ऑफ सेल्स जो स्ट्रक्चरली और फंक्शनली और ओरिजिन में सेम है। क्या मतलब है इसका, अब इसको अच्छी तरह से समझते हैं। देखो, जो हमने ह्यूमंस पढ़े थे इसमें अलग-अलग काइंड ऑफ टिश्यूज होते हैं, जैसे हमारा नर्वस टिश्यू हो गया, कनेक्टिव टिश्यू हो गया, स्केलेटल मसल, एपिथेलियल टिश्यू, ये सारे हम कवर करेंगे जब हम एनिमल टिश्यू पढ़ेंगे, ठीक है। टिश्यू की डेफिनेशन मैंने क्या बताई, टिश्यू में मैंने तीन चीजें बताई कि अगर सेल्स होंगे तो वो स्ट्रक्चरली, फंक्शनली और ओरिजिन में सिमिलर होंगे। इसको समझते हैं। मैंने क्या बताया था लास्ट क्लास में कि सेल्स का अलग-अलग शेप और अलग-अलग साइज क्यों होता है, क्योंकि उनको फंक्शन सेम करना होता है। अगर हम ब्रेन की बात करें तो उसमें न्यूरॉन्स थे, ठीक है, न्यूरॉन्स सारे एक जैसे थे, लंबे लंबे सेल्स, क्योंकि उनका फंक्शन सेम था इसलिए वो स्ट्रक्चरली भी सेम थे। तो ऐसे सेल्स का ग्रुप जो स्ट्रक्चर सबका सेम है, फंक्शन सबका सेम है, उसको हमने, अ, बोला कि एक टिश्यू में आएगा वो, ठीक है। ओरिजिन सेम का मतलब क्या, कि वो एक ही जगह से आ रहे हैं, उनकी सबकी मम्मी एक ही है, ऐसा कंसिडर कर लो, ठीक है। एम्ब्रायोनिक स्टेज में जब बच्चा पेट में होता है, जब बन रहा होता है, तब वहाँ से जो ओरिजिन होता है सेल्स का अलग-अलग जगह से, वो ओरिजिन सेम होगा अगर एक पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ सेल्स का, तो उसको हम बोलेंगे टिश्यू। मतलब टिश्यू क्या हुआ, a group of cells which is having similar structure, similar function and similar in origin, ठीक है। ये चीज समझ में आई, यहाँ पे भी लिखा हुआ है A tissue is defined as a group of cells that possesses a similar structure and performs a specific function. ठीक है, ये जो टिश्यू वर्ड है ना, वो एक फ्रेंच वर्ड है।
जिसका मतलब होता है टू वीव, मतलब टू बुनना। सेल्स एक तरह से बुने हुए हैं, ठीक है, इसलिए उनको हमने बोला टिश्यू। टिश्यू का मतलब समझ में आ गया। हमारी बॉडी में अलग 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 ग्रुप ऑफ सेल्स है जो पर्टिकुलर फंक्शन में स्पेशलाइज्ड है, पर्टिकुलर जगह पे प्रेजेंट होता है, उनको टिश्यूज बोलते हैं, ठीक है। और ये जो टिश्यूज होते हैं ये स्पेशलाइज्ड होते हैं अपने अपने फंक्शन में, इसीलिए मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स अपना काम करने में बहुत ज़्यादा एफिशिएंट होते हैं, बहुत अच्छे से अपने काम को कर पाते हैं, ठीक है। टिश्यू का मतलब समझ में आ गया। अब चलते हैं आगे। देखो मैंने बताया लिविंग सेल्स होते हैं, ठीक है। एक टाइप के सेल्स ने बनाया एक टिश्यू। एक सेकेंड, देखो एक सेल के टाइप ने बनाया टिश्यू बना लिया, ठीक है। एक ग्रुप ने बना लिया जो एक जैसे सेल्स हैं उनने टिश्यू बना लिया। अब टिश्यू के बाद आता है organ. Similar kind of tissue जो होगा वो ऑर्गन बना लेगा। जैसे एक टाइप के टिश्यू ने बना लिया हमारा स्टमक, ठीक है। अब स्टमक और बाकी वैसे सारे ऑर्गन्स जो डाइजेशन में हेल्प करते हैं वो हमारा बना लेंगे एक ऑर्गन सिस्टम, ठीक है। ऑर्गन सिस्टम के बाद आता है बहुत सारे ऑर्गन सिस्टम जो अलग-अलग चीज़ों में स्पेशलाइज्ड हैं, उन सबको मिला के बन जाता है हमारा एक ऑर्गेनिज्म, ठीक है। क्या बताया मैंने, सेल्स होते हैं, एक जैसे सेल्स को अगर हम मिला लें तो वो मिलकर बना लिए टिश्यूज, ठीक है। अलग-अलग जो टिश्यूज हैं उनको मिलकर बन गया एक ऑर्गन, जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल है स्टमक का, ठीक है। और वो सारे ऑर्गन्स जो डाइजेस्टिव सिस्टम में और हेल्प कर रहे हैं, जैसे लार्ज इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन, ऐसे सारे ऑर्गन्स को मिलाकर बन गया हमारा एक ऑर्गन सिस्टम। अलग-अलग ऑर्गन सिस्टम्स को मिलाकर बन जाता है हमारा ऑर्गेनिज्म। ये समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। चलो अब देखो plant tissues और एनिमल tissues की बात करें। जो plant tissues और एनिमल tissues होते हैं ना, वो दोनों अलग-अलग होते हैं। ये समझेंगे हम कि अलग-अलग क्यों होते हैं। जैसे हम यहाँ पे देख रहे हैं plant tissues, ठीक है, अलग-अलग टाइप के plant tissues होते हैं, xylem होता है, phloem होता है, ग्राउंड टिश्यू होता है, हम ये सारा समझते हुए चलेंगे, ठीक है। और एनिमल tissues भी अलग-अलग प्रकार के होते हैं, जैसे नर्वस टिश्यू हो गया, कनेक्टिव टिश्यू हो गया, ठीक है। अब ये डिफरेंस क्यों है, एक जैसे क्यों नहीं हो सकते टिश्यूज प्लांट्स और एनिमल्स में, दोनों तो लिविंग बींग्स हैं। नहीं, अब हम इस डिफरेंस को समझेंगे कि ये डिफरेंस क्यों आया है, ठीक है। देखो ये एक ट्री का इमेज है, ठीक है। अगर एक पेड़ होता है तो वो एक जगह ही रहता है, मूवमेंट तो करता नहीं है, है ना। अगर एक जगह वो टिका हुआ है तो उसे किस चीज़ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी, उसे ज़रूरत होगी सपोर्ट की, ठीक है। एक सपोर्ट चाहिए जिससे वो एक ही जगह खड़ा रह सके। अब सपोर्ट की अगर उसे ज़रूरत है तो उसमें मोस्टली डेड सेल्स प्रेजेंट होंगे। अब ऐसा क्यों होगा?
क्योंकि सपोर्ट तो डेड सेल्स भी दे सकते हैं, सपोर्ट तो लिविंग सेल्स भी दे सकते हैं, ठीक है। लिविंग सेल अगर होगा तो उसको और ज़्यादा एनर्जी की डिमांड होगी, और ज़्यादा फूड की डिमांड होगी अपनी पूरी सारी फंक्शनैलिटीज़ चलाने के लिए। लेकिन डेड सेल एक ही जगह पे रहेगा, लेकिन सपोर्ट प्रोवाइड करेगा और एनर्जी भी कम कंज्यूम होगी, राइट। ये समझ में आ पा रहा है? इसीलिए जो हमारे प्लांट्स होते हैं उसमें मोस्टली सपोर्टिव टिश्यूज होते हैं जो कि डेड होते हैं, ठीक है, मोस्टली डेड होते हैं। ये चीज़ हमें समझनी ज़रूरी है। अगर हम ह्यूमंस की बात करेंगे या फिर एनिमल्स की बात करेंगे तो वो मूवमेंट कर सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट कर सकते हैं, इसीलिए उन्हें उस तरह की चीज़ों की ज़रूरत, उस तरह के टिश्यूज़ की ज़्यादा ज़रूरत होती है जो लोकोमोशन में हेल्प करें। जैसे हमारे मसल टिश्यूज़ होते हैं, जैसे मसल tissues की हेल्प से ही हम ये समझ सकते हैं कि लोकोमोशन होता है, ठीक है। लोकोमोशन में इन सारे टिश्यूज़ की ज़रूरत होगी, लेकिन अगर इसमें ज़रूरत है तो इसमें सपोर्टिव टिश्यू होगा। जो लोकोमोशन में यूज़ होने वाले टिश्यूज़ होंगे वो मोस्टली लिविंग होंगे, ठीक है। ये समझ में आ गया। पहला डिफरेंस क्या क्रिएट कर रहा है, जो मेजर डिफरेंस है प्लांट्स और एनिमल्स के बीच में, कि प्लांट्स एक जगह ही रहते हैं इसलिए उन्हें सपोर्टिव टिश्यू की ज़्यादा ज़रूरत होती है, लेकिन एनिमल टिश्यूज जो होते हैं वो एक ही जगह नहीं रहते हैं, मूव करते रहते हैं एनिमल्स, तो इसीलिए उसमें लोकोमोटरी टिश्यूज की ज़्यादा ज़रूरत होती है, जैसे हो गए मसल टिश्यूज, ठीक है। ये हमारा हो गया फर्स्ट डिफरेंस। दूसरा डिफरेंस, दूसरा डिफरेंस ये कि अगर एक ट्री है तो उसका हर जगह से ग्रोथ सिमिलर नहीं होता, ठीक है। अलग अलग जगह पे, कुछ जगह पे ग्रोथ हो रहा है, कुछ जगह पे ग्रोथ नहीं हो रहा है। लेकिन क्या ऐसा ह्यूमंस में होता है, क्या ऐसा एनिमल्स में होता है? नहीं होता है। हम जैसे बड़े हो रहे हैं तो ऐसा तो होता नहीं है कि सिर्फ हाथ बड़े हो गए शरीर छोटा रह गया, या सिर्फ पैर बड़े हो गए, पूरे एक जैसे बढ़ते हैं। मतलब इसमें होता है, एनिमल्स में होता है यूनिफॉर्म ग्रोथ। ये भी एक डिफरेंस है। एनिमल्स में होगा यूनिफॉर्म ग्रोथ, लेकिन जो प्लांट्स होते हैं उसमें कहीं कहीं ग्रोथ होती है और कहीं कहीं ग्रोथ नहीं होती है कुछ रीजन्स में, ठीक है। जहां ग्रोथ हो रही है वहां जो टिश्यूज प्रेजेंट होते हैं उनको हम बोलते हैं मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज। ये मैं आगे चल के समझाऊंगी, अभी परेशान मत होना। जहां ग्रोथ नहीं हो रही है वहां पे प्रेजेंट होते हैं परमानेंट टिश्यूज, ठीक है। ये सिर्फ मैंने अभी डिफरेंस बताया है कि plant tissues और एनिमल टिश्यूज में क्या डिफरेंस होता है। एनिमल टिश्यूज में यूनिफॉर्म ग्रोथ होती है, लेकिन plant tissues में जहां ग्रोथ हो रही है वो रीजन अलग होते हैं, जहां ग्रोथ नहीं हो रही है वो रीजन्स अलग होते हैं। जहां ग्रोथ हो रही है वहां जो टिश्यूज प्रेजेंट हैं उनको हम बोलते हैं मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज। दूसरे साइड ऑफ स्क्रीन से आप मेरे साथ साथ में बोलते हुए चलेंगे, कौन से tissues? Meristematic tissues. और अगर जहां ग्रोथ नहीं हो रही है वहां जो टिश्यूज प्रेजेंट हैं उनको हम बोलते हैं परमानेंट टिश्यूज। ठीक है, चलो यहाँ पे आ जाता है हमारा कंसेप्ट मैप। अब हम पढ़ने वाले हैं plant tissues को। ठीक है, plant tissues को पढ़ने से पहले हम एक पूरा दिमाग में कंसेप्ट बना लेते हैं, एक इमेज बना लेते हैं कि हम आगे पढ़ने क्या वाले हैं, हमारे दिमाग में एकदम क्लियर होना चाहिए, इसीलिए इसको बोला है कंसेप्ट मैप, जो हमारे कंसेप्ट्स को क्लियर कर देगा। ठीक है, अब देखो plant tissues जो होते हैं वो दो काइंड्स के होते हैं, मैंने बताया था, एक होता है मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज और एक होते हैं परमानेंट टिश्यूज। मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज जो होते हैं these are responsible for growth. जो परमानेंट टिश्यूज होते हैं इसमें ग्रोथ नहीं होती, they perform other specific functions. अभी पढ़ेंगे इसको आगे, समझेंगे। ठीक है, दो काइंड ऑफ टिश्यूज हुए, मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज हुए, परमानेंट टिश्यूज हुए। ग्रोथ हो रही है तो वो हो रही है मेरिस्टेमेटिक की वजह से, और अगर पर्टिकुलर स्पेसिफिक फंक्शंस हैं तो वो हो रहे हैं हमारे परमानेंट टिश्यू की वजह से। ठीक है, मेरिस्टेमेटिक के तीन टाइप्स होते हैं, एक होता है अपाइकल, एक होता है इंटरकैलरी और एक होता है लैटरल। सबका स्ट्रक्चर, सबका फंक्शन बताऊंगी, याद करने का तरीका भी बताऊंगी। अभी ये देखते जाओ कि हम पढ़ने क्या वाले हैं। ठीक है, उसके बाद में अगर हम परमानेंट की बात करें तो दो टाइप के परमानेंट टिश्यूज होते हैं, सिंपल और कॉम्प्लेक्स। सिंपल और कॉम्प्लेक्स से समझ आ रहा है, सिंपल होगा तो उसमें similar kind of tissues present होंगे, ठीक है, similar kind of cells present होंगे, सॉरी। लेकिन अगर कॉम्प्लेक्स होगा तो उसमें हमें अलग अलग टाइप ऑफ सेल्स दिखेंगे। ठीक है, जो फंक्शन सेम कर रहे होंगे, मिलकर फंक्शन एक ही कर रहे होंगे, ठीक है, इसलिए उसको हमने बोला कॉम्प्लेक्स। अगर हम बात करें सिंपल की तो उसमें तीन टाइप्स होते हैं, पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा। अभी बिल्कुल परेशान नहीं होना है, बाद में सबका स्ट्रक्चर, सबका फंक्शन हम समझने वाले हैं। ठीक है, कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू की अगर हम बात करें तो वो दो टाइप के होते हैं, एक होता है xylem, एक होता है phloem. क्या पढ़ा हमने, एक बार इस कंसेप्ट में आपको अच्छे से दिमाग में बिठा लेंगे। plant tissues दो तरह के होते हैं, एक होता है मेरिस्टेमेटिक जो ग्रोथ में हेल्प करता है, एक होता है परमानेंट जिसका एक स्पेसिफिक फंक्शन होता है जो ग्रोथ में हेल्प नहीं करता है। मेरिस्टेमेटिक जो होता है वो तीन प्रकार के होते हैं, अपाइकल, इंटरकैलरी और लेटरल। ठीक है, परमानेंट टिश्यू जो होता है वो दो टाइप के होते हैं, सिंपल और कॉम्प्लेक्स। सबको आगे अब हम समझते हुए चलते हैं।
ठीक है, तो सबसे पहले हम डिफरेंस समझते हैं मेरिस्टेमेटिक और परमानेंट टिश्यू में। सबसे पहला डिफरेंस क्या हुआ, ये ग्रोथ में हेल्प करते हैं, ठीक है, नो ग्रोथ, यहाँ पे ऐसा लिख देते हैं, they don't help in growth. ठीक है, क्या हो गया पहला डिफरेंस कि ये ग्रोथ में हेल्प कर रहे हैं, ये ग्रोथ में हेल्प नहीं कर रहे हैं। ठीक है, ये हमेशा लिविंग सेल्स ही होंगे, रैपिडली डिवाइड कर रहे होंगे ग्रोथ के लिए। अब ग्रोथ अगर हो रही है तो सेल्स बहुत सारे होने ज़रूरी है, एक सेल से बहुत बहुत सारे सेल्स बनते जाएंगे, डिवाइड करते जाएंगे, रैपिडली डिवाइड करना होगा उनको जिससे वो ग्रोथ, अ, दे पाए, ठीक है, एक प्लांट को। इसीलिए ये ज़रूरी से लिविंग ही होते हैं, लेकिन परमानेंट टिश्यू लिविंग भी हो सकता है और डेड भी हो सकता है। ठीक है, दोनों प्रकार के हो सकते हैं परमानेंट। तीसरा डिफरेंस ये कि मेरिस्टेमेटिक के सिवा ग्रोथ, मेरिस्टेमेटिक जो टिश्यूज होते हैं उनके पास ग्रोथ के सिवा और कोई काम ही नहीं है, सिर्फ ग्रोथ करनी है इनको और इनके पास कोई काम नहीं है, बस ग्रोथ में हेल्प करेंगे। परमानेंट tissues के पास में एक स्पेसिफिक काम होता है, कुछ ना कुछ एक स्पेसिफिक फंक्शन में वो हेल्प कर रहे होते हैं। ठीक है, तो मेरिस्टेमेटिक में क्या, they are responsible for only growth, and जो परमानेंट tissues होते हैं they help in a specific function. समझ में आ गया क्या समझाया मैंने? प्लांट के मेजरली दो टाइप ऑफ tissues होते हैं, बोलते हुए चलिए मेरे साथ साथ में। एक होता है मेरिस्टेमेटिक, एक होता है permanent. Meristematic is responsible for growth of the plant, permanent is not responsible for growth of the plant. Meristematic को रैपिडली डिवाइड करना है, लिविंग सेल्स होते हैं। परमानेंट टिश्यू लिविंग भी हो सकता है, डेड भी हो सकता है। मेरिस्टेमेटिक के पास सिर्फ एक ही काम है और उसको कोई काम ही नहीं करना है, सिर्फ ग्रोथ में हेल्प करता है। ठीक है, और जो परमानेंट टिश्यू होता है वो बाकी के सारे काम करता है, स्पेशलाइज सेल्स होते हैं, एक स्पेसिफिक फंक्शन करते हैं। ठीक है, ये एक मेजर डिफरेंस समझ में आ गया। चलो अब हम समझते हैं कि ये परमानेंट tissues आ कहाँ से रहे हैं, मेरिस्टेमेटिक tissues डिवाइड कर रहे हैं। ठीक है, ये हम समझते हैं। देखो हमारे जो मेरिस्टेमेटिक tissues होते हैं ना, वो ग्रोथ करते रहते हैं, ठीक है, लेकिन एक टाइम के बाद में उनको कन्वर्ट होना होता है किसी स्पेशल काम को करने के लिए। वो लाइफ टाइम डिवाइड नहीं करते, वो एक टाइम के बाद में डिफ्रेंशिएट हो जाते हैं। इस वर्ड को हमें समझना है।
डिफ्रेंशिएट का मतलब होता है कि एक डिफरेंट फॉर्म में आ जाना, बदल जाना, एक स्पेसिफिक काम के लिए बदल जाना। मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज जो होते हैं वो एक स्पेसिफिक काम के लिए बदल जाते हैं। जैसे हम हैं सपोज, ठीक है, हम बच्चे हैं, हम ग्रोथ कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन सिर्फ बड़े ही जा रहे हैं, कुछ काम ही नहीं कर रहे जीवन में, ठीक है। तब मम्मी पापा हमें बोलते हैं कि एक पर्टिकुलर काम करो, अब अपनी ज़िंदगी बनाओ, एक अच्छा सा काम पकड़ो, सिर्फ बड़े ही मत होते जाओ, ठीक है। इसीलिए ऐसी ही चीज़ को हमने बोला है डिफ्रेंसिएशन, अपने फॉर्म को चेंज कर लेना, ठीक है, और एक पर्टिकुलर काम करना, एक स्पेसिफिक फंक्शन करना। मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज जब चेंज होकर एक स्पेसिफिक फंक्शन करते हैं तब वो बनाते हैं परमानेंट टिश्यूज। मैंने बताया था ना, परमानेंट टिश्यूज ही स्पेसिफिक काम करते हैं, स्पेसिफिक फंक्शन करते हैं। मतलब क्या हुआ, डिफ्रेंसिएशन का मतलब ये हुआ कि अपने फॉर्म को बदल दे रहे हैं, सिर्फ ग्रोथ कर रहे थे पहले, लेकिन अब एक स्पेसिफिक फंक्शन करेंगे, डिफ्रेंशिएट हो जाएंगे इनटू परमानेंट टिश्यूज, ठीक है। डिफ्रेंसिएशन यहाँ पे हमें क्लियर हो जाता है। चलो, अब जो हमारा मेरिस्टेमेटिक टिश्यू था, अब हम उसको डिटेल में पढ़ते हैं। हमने सेल्स भी जब पढ़े थे, जो डिफरेंट सेल ऑर्गेनेल्स पढ़े थे हमने, तब उनमें हमने क्या क्या पढ़ा था कि उनका स्ट्रक्चर कैसा होता है और उनका फंक्शन कैसा होता है, ठीक है। यही समझते हुए चलेंगे हम आगे की स्लाइड्स में। अब हम सबसे पहले बात करते हैं मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज की। अब ये किन किन प्रकार के होते हैं, हम इसकी बात करेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें उनके ओरिजिन की, तो ये तीन प्रकार के तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है। <laughs> सॉरी। अब और अगर हम बात करें लोकेशन के हिसाब से, तो भी ये तीन प्रकार के होते हैं। अब इनको समझते हुए चलते हैं कौन से टाइप्स होते हैं, ठीक है। देखो, लोकेशन के हिसाब से ये होते हैं अपाइकल और इंटरकैलरी, लेटरल। लोकेशन के हिसाब से ये होते हैं तीन टाइप्स के, अपाइकल, इंटरकैलरी और लेटरल। इसको याद कैसे रखेंगे? याद रखेंगे ऐसे, मेल, ठीक है, M for meristematic tissue, A for apical, I for intercalary and L for lateral, ठीक है। मेल से हम याद रखेंगे कि on the basis of location ये होते हैं तीन टाइप के, अपाइकल, इंटरकैलरी और लेटरल, ठीक है। अब on the basis of origin ये किस किस प्रकार के होते हैं अब हम ये समझते हैं। On the basis of origin ये तीन टाइप के होते हैं। सबसे पहला टाइप होता है हमारा प्रोमेरिस्टेम, फिर प्राइमरी मेरिस्टेम और सेकेंडरी मेरिस्टेम। अब इनका मतलब क्या होता है हम ये समझते हैं, ठीक है। ओरिजिन का मतलब मैंने क्या बताया था, जो एकदम स्टार्टिंग कहाँ से हो रही है उन टिश्यूज की, ठीक है, स्टार्टिंग से ये जनन कहाँ से हो रहा है इनका। अगर हम प्रोमेरिस्टेम की बात करें तो ये सबसे अर्लीस्ट टिश्यू है, सबसे पहले आने वाला टिश्यू होता है हमारा प्रोमेरिस्टेम, ठीक है। This is earliest and the youngest, it originates from the embryo. Embryo का मतलब क्या, जब बनना स्टार्ट होता है ना कोई भी ऑर्गेनिज्म तो वो उसका जो पहला सबसे पहला फेज होता है वो होता है एम्ब्रियो। ये ओरिजिनेट ही एम्ब्रियो से हो रहा है, सबसे पहले आने वाला जो टिश्यू होता है वो होता है हमारा प्रोमेरिस्टेम, ठीक है, और यही बनाता है हमारा प्राइमरी मेरिस्टेम, ठीक है। अब हम समझते हैं कि प्राइमरी मेरिस्टेम क्या होता है। प्राइमरी मेरिस्टेम हमारा आ रहा है प्रोमेरिस्टेम से, प्रोमेरिस्टेम हमारा सबसे पहले आ गया था, ठीक है। उसके नीचे, उसके नीचे आता है हमारा प्राइमरी मेरिस्टेम। क्या सबसे पहले आता है प्रोमेरिस्टेम, ठीक है, उससे ही बनता है प्राइमरी मेरिस्टेम जो आता है उसके नीचे, ठीक है, और यही बनाता है हमारा परमानेंट टिश्यू, ठीक है। डिफ्रेंशिएट करके क्या बनाया था इसने, परमानेंट टिश्यू बनाया था, राइट। मेरिस्टेम ने डिफ्रेंशिएट होकर परमानेंट टिश्यू बनाया था, तो ये जो प्राइमरी मेरिस्टेम जो प्रो मेरिस्टेम से बना है ना, ये हमारा बनाएगा डिफ्रेंशिएट होकर परमानेंट टिश्यू। एक और टाइप का मेरिस्टेम क्या होता है, सेकेंडरी मेरिस्टेम। सेकेंडरी मेरिस्टेम जो होता है वो प्राइमरी मेरिस्टेम से बनता है, ठीक है, और ये जो होता है ये भी परमानेंट टिश्यू ही तो बना रहा है डिफ्रेंशिएट होकर। मतलब देखो अब मैं इजीली समझाती हूँ, प्रो मेरिस्टेम जो होता है ना वो प्राइमरी मेरिस्टेम बना रहा है और प्राइमरी मेरिस्टेम आगे जाके सेकेंडरी मेरिस्टेम बनाएगा, ठीक है। लेकिन अगर हम डिफ्रेंशिएट की बात करें, अगर उनको फॉर्म चेंज करना है अपना, तो प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों टाइप के जो मेरिस्टेम्स हैं वो बाद में जाके परमानेंट टिश्यू बना रहे हैं एक स्पेशलाइज्ड फंक्शन करने के लिए। समझ में आ गया, ठीक है। प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों बाद में डिफ्रेंशिएट होकर परमानेंट टिश्यू बना लेंगे। प्रोमेरिस्टेम हमारा सबसे स्टार्टिंग वाला था, ठीक है। चलो अभी इंपॉर्टेंट पोर्शन आता है हमारा, क्या आता है कि हमें ये समझना है on the basis of location कैसा होता है। सपोज मैं ये एक प्लांट बना रही हूँ, ठीक है, ये उसके यहाँ पे जड़ें हैं, ठीक है। अब इसमें यहाँ पे बना देते हैं हम लीव्स बना देते हैं, अब हमें समझना है कि on the basis of location, location, on the basis of location मैंने क्या एक वो बताया था, मेल बताया था, है ना। मेरिस्टेमेटिक टिश्यू में सबसे पहले आता है apical, on the basis of location. Apical मतलब ऑन द एपेक्सेस, भले वो शूट की एपेक्स हो, भले वो रूट की एपेक्स हो, ठीक है। ये जो होता है, जो अपाइकल ग्रोथ हो रहा है या फिर रूट्स की ग्रोथ हो रही है, लंबाई में जो ग्रोथ हो रही है ना, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है अपाइकल, ठीक है। देखो ये है हमारा सॉइल, ये है हमारी शूट और ये है हमारा रूट, ठीक है। तो इसको हम बोलेंगे शूट अपाइकल मेरिस्टेम, और जो रूट में लंबाई बढ़ा रहा है उसको हमने बोला रूट अपाइकल मेरिस्टेम। ये हैं हमारे श्याम भैया, S A M, shoot apical meristem, और ये हैं हमारे राम भैया, रूट अपाइकल मेरिस्टेम। क्या समझ में आया? सबसे पहला हमारा मेरिस्टेम कौन सा हो गया on the basis of location? Apical meristem. Apical का मतलब होता है ऑन द एपेक्सेस, भले वो शूट की एपेक्स हो भले वो रूट की एपेक्स हो। एपेक्स का मतलब जो टिप होती है, टिप की जो लंबाई बढ़ाने में हेल्प कर रहा है वो होता है हमारा अपाइकल मेरिस्टेम। दो प्रकार का होता है, या तो वो शूट जो सॉइल के ऊपर प्रेजेंट होता है उसको बोलते हैं हम शूट, ठीक है, जो सॉइल के नीचे है उसको हम बोलते हैं रूट। शूट अपाइकल मेरिस्टेम जो ऊपर सॉइल के ऊपर जो पोर्शंस हैं उनकी एपेक्सिस को लंबाई में बढ़ाने में हेल्प कर रहा है उसको हमने बोला shoot apical meristem. Short form हो गया श्याम भैया, S A M, shoot apical meristem. अगर रूट की लेंथ बढ़ाने में हेल्प कर रहा है तो उसको हमने बोला राम भैया, रूट अपाइकल मेरिस्टेम। समझ में आया? सबसे पहला टाइप कौन सा हो गया हमारा? अपाइकल मेरिस्टेम, ठीक है। अब हम दूसरा टाइप का समझते हैं। दूसरे में कौन सा कलर ले लें? ग्रीन ले लेते हैं। चलो, दूसरा जो हमारा होता है वो होता है इंटरकैलरी मेरिस्टेम, आई वाला, ठीक है। इंटरकैलरी मेरिस्टेम कहाँ प्रेजेंट होता है? देखो, अगर कोई प्लांट है जो लीफ जहां से उससे कनेक्टेड है ना, इस रीजन को हम बोलते हैं नोड। ये भी एक नोड हो गई, ठीक है। दो नोड्स के बीच का जो रीजन होता है ना, इसको हम बोलते हैं इंटरनोड।
क्या क्या बताया मैंने, रुको क्लियर करती हूँ। अगर एक स्टेम है, उसमें से एक पत्ती निकल रही है, ठीक है, जहां से वो पत्ती निकल रही है उसको हमने माना एक नोड, ठीक है, जहां से दूसरी पत्ती निकल रही है उसको हमने माना दूसरा नोड। इन दोनों नोड्स के बीच का जो डिफरेंस है इसको हम बोलते हैं इंटर नोड, और इंटर कैलरी मेरिस्टेम इंटर नोड की लेंथ को बढ़ाने में काम करता है। इसको चलो इमेजिन करवाती हूँ। एक गन्ने गन्ने को देखा है, गन्ने में वो जो आ, मोटा वाला जो रीजन होता है, जो कड़क वाला रीजन होता है, उसके बीच में एक स्टेम जैसा स्ट्रक्चर होता है ना, तो वो जो नोड्स बनी होती है ना, जो कठोर होती हैं थोड़ी, जो थोड़ी हार्ड होती हैं, उनको हमने बोला नोड्स, ठीक है। उनके बीच का जो रीजन है उसकी ग्रोथ करवाने में, उसकी लेंथ को बढ़ाने में जो काम कर रहा है उसको हमने बोला इंटरकैलरी मेरिस्टेम। मतलब इंटर नोड्स की जो जो लेंथ बढ़ा रहा है उसको हमने बोला इंटरकैलरी मेरिस्टेम, ठीक है। क्या समझ में आया? इंटरकैलरी मेरिस्टेम जो इंटर नोड की लेंथ को बढ़ा रहा है। अपाइकल मेरिस्टेम जो रूट की टिप्स या शूट की टिप्स होती हैं उनकी लेंथ बढ़ा रहा था, ये भी लेंथ बढ़ा रहा है लेकिन इंटर नोड की लेंथ बढ़ा रहा है। दो नोड्स के बीच की जो दो नोड्स के बीच का डिस्टेंस है उसको बढ़ा रहा है हमारा इंटरकैलरी मेरिस्टेम। दो काइंड ऑफ मेरिस्टेम्स हमने पढ़ लिए अभी, ठीक है। अब हमारा लास्ट आता है लेटरल मेरिस्टेम। लेटरल का मतलब क्या होता है? ऐसे साइड्स में प्रेजेंट है, ठीक है। देखो यहाँ पे समझाती हूँ। सपोज ये एक स्टेम है, ठीक है, इसमें साइड्स में जो प्रेजेंट होगा ना मेरिस्टेम, इसको हम बोलेंगे लेटरल मेरिस्टेम। अब क्या होता है, लेटरल मेरिस्टेम की अगर ग्रोथ होगी, यहाँ पे अगर वो प्रेजेंट है तो वो प्लांट को ऐसे ऐसे बढ़ाएगा, मतलब गर्थ में बढ़ा रहा है, ठीक है। गर्थ का मतलब क्या, मोटाई में बढ़ा रहा है अगर, तो उसको हमने बोला है लेटरल मेरिस्टेम, ठीक है। ये हमारा हो गया लेटरल मेरिस्टेम। ये बढ़ाता है गर्थ, गर्थ मतलब होता है मोटाई में बढ़ा रहा है, ठीक है। तीन काइंड ऑफ हमने मेरिस्टेम्स पढ़े, मेल से याद रखेंगे, अपाइकल, इंटरकैलरी और लेटरल। अपाइकल क्या कर रहा है, जो टिप्स होती हैं उनकी लेंथ को बढ़ा रहा है, शूट की जो श्याम भैया थे, रूट की जो राम भैया थे, ठीक है। इसके बाद में हमारा आया इंटरकैलरी, जो हमारी इंटरनोड की डिस्टेंस को, इंटरनोड की जो लेंथ है इसको बढ़ा रहा था, ठीक है। इसके बाद में आता है लेटरल। लेटरल क्या कर रहा था, हमारा गर्थ बढ़ा रहा था, मोटाई बढ़ा रहा था, ठीक है। ये तीनों मेरिस्टेम्स हमें समझ में आ गए। अब एक और कंसेप्ट है जो हमें समझना है। देखो दो टाइप के ग्रोथ होते हैं, एक होता है प्राइमरी ग्रोथ और एक होता है सेकेंडरी ग्रोथ। ठीक है, प्राइमरी ग्रोथ की अगर बात करें तो उसका मतलब होता है सिर्फ लेंथ में बढ़ना। ठीक है, लेकिन अगर सेकेंडरी ग्रोथ की बात करें तो वो इंक्रीज करता है गर्थ। तो इसी से हमें क्या समझ में आ गया, प्राइमरी ग्रोथ के लिए कौन-कौन रिस्पॉन्सिबल था। प्राइमरी ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल थे हमारे श्याम भैया, ठीक है, राम भैया और इंटरकैलरी मेरिस्टेम। लेकिन अगर हम बात करें हमारी गर्थ के इंक्रीज के लिए, मतलब सेकेंडरी ग्रोथ के लिए, तो उसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल थे? उसके लिए रिस्पॉन्सिबल थे हमारे लेटरल मेरिस्टेम। ठीक है, दो तरह की ग्रोथ है, उनको हमने नाम दिया है। ठीक है, अलग-अलग जो काइंड ऑफ ग्रोथ्स है ना उनको हमने नाम दिया है। सबसे पहला होता है प्राइमरी ग्रोथ, जो सिर्फ लेंथ में बढ़ाया जा रहा है, ठीक है, सिर्फ लंबा ही करते जा रहा है अगर प्लांट को, तो फिर उसको बोलेंगे हम प्राइमरी ग्रोथ। और इसके हो जाएंगे तीन एग्जाम्पल्स। ठीक है, क्या क्या एग्जाम्पल्स? श्याम भैया मतलब शूट अपाइकल मेरिस्टेम, राम भैया मतलब रूट अपाइकल मेरिस्टेम, और तीसरा हो जाएगा हमारा इंटरकैलरी मेरिस्टेम, जो इंटरनोड की लेंथ को बढ़ा रहा था, दो नोड्स के डिस्टेंस को बढ़ा रहा था। नोड्स क्या बताए थे? जहां से वो पत्ती निकल रही थी एक, ठीक है, या फिर गन्ने में मैंने बताया था वो, ठीक है, उनको हम बोलते हैं नोड्स, और वो होता है इंटरकैलरी मेरिस्टेम। उसके बाद में अगर हम सेकेंडरी ग्रोथ की बात करते हैं तो ये हमारा विड्थ बढ़ा रहा था, गर्थ बढ़ा रहा था, मोटाई में बढ़ा रहा था, लेटरली ऐसे प्रेजेंट होता है लेटरल मेरिस्टेम। ठीक है, मेरिस्टेम के तीन टाइप समझ में आए? स्क्रीन के उस साइड से जोर जोर से बोलना बोलना है क्या क्या होते हैं मेरिस्टेम के तीन टाइप्स। मेल से हमने याद रखा था M A I L, M for meristematic, A for apical, I for intercalary, L for lateral. Clear हो गया? सीधे क्वेश्चंस उठ के आते हैं। ठीक है, यहां से बहुत इजीली आ जाएगा समझ में। चलो देखो, अब यही बढ़ाया मैंने अभी, क्या क्या, अपाइकल मेरिस्टेम जो लेंथ बढ़ा रहा है, पेन का कलर चेंज कर लेते हैं। अपाइकल मेरिस्टेम जो लेंथ बढ़ा रहा है, ठीक है, ऐसी लेंथ बढ़ा रहा है। इंटरकैलरी मेरिस्टेम जो यहाँ पे नोड्स में प्रेजेंट होता है, नोड्स के बीच में, इंटर नोड्स में प्रेजेंट होता है, इसकी लेंथ बढ़ाएगा। ठीक है, लेटरल मेरिस्टेम क्या कर रहा है, इस तरह से विड्थ बढ़ा रहा है। ठीक है, अपाइकल मेरिस्टेम नीचे भी प्रेजेंट होगा, ये होंगे राम भैया, ये होंगे श्याम भैया, ठीक है, ये अपाइकल मेरिस्टेम टिप पे प्रेजेंट है। इंटरकैलरी मेरिस्टेम ये रहा जो नोड्स के बीच में प्रेजेंट होता है। ठीक है, लेटरल मेरिस्टेम जो लेटरली प्रेजेंट होता है, जो गर्थ बढ़ाता है, और लेटरल मेरिस्टेम सेकेंडरी ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है।
ठीक है, समझ में आ गया मेरिस्टेमेटिक टिश्यू। स्टार्टिंग कैसे की थी हमने? मेरिस्टेमेटिक टिश्यू किस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है? ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। उसके पास और कोई काम नहीं होता, सिर्फ ग्रोथ में हेल्प करता है। ठीक है, ग्रोथ में हेल्प कर रहा है तो या तो वो लंबाई बढ़ा रहा होगा या तो चौड़ाई बढ़ा रहा होगा। लंबाई बढ़ाने वाले को बोलते हैं प्राइमरी ग्रोथ करवाता है वो, चौड़ाई बढ़ाने वाले को बोलते हैं कि वो सेकेंडरी ग्रोथ करा रहा होता है। ठीक है, ये समझ में आ गया। चलो अब समझते हैं कि मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज में जो सेल्स होते हैं उनके क्या फीचर्स होते हैं। ठीक है, अब अगर कोई सेल है ऐसा जो रैपिडली डिवाइड कर रहा है, बहुत जल्दी जल्दी उसको डिवाइड करना है, उसके पास स्टोरेज का काम नहीं होगा। ठीक है, फूड स्टोर कौन करेगा, खाना बना के स्टोर कौन करेगा, फटाफट फटाफट से वो डिवाइड कर रहा है, स्टोरेज में काम नहीं करेगा, सिर्फ डिवाइड करेगा जल्दी से जल्दी। ठीक है, यंगेस्ट सेल्स होते हैं ये। तो क्या क्या हो गए, these are very active cells, जल्दी जल्दी डिवाइड कर रहे हैं, बहुत सारे सेल्स बना रहे हैं जिससे ग्रोथ हो पाए। ठीक है, डेंस साइटोप्लाज्म। अब डेंस साइटोप्लाज्म का मतलब क्या होगा? डेंस साइटोप्लाज्म का मतलब बहुत सारे उसमें सेल ऑर्गेनलीज प्रेजेंट है, फटाफट फटाफट काम हो रहा है। ठीक है, थिन सेलुलोज वॉल्स। अब सेलुलोज वॉल्स बहुत पतली होंगी जिससे ज़्यादा जगह मिल पाए बहुत सारा काम करने के लिए। उसके बाद में प्रोमिनेंट न्यूक्लियाई है क्योंकि उसको बहुत सारे फंक्शंस करवाने हैं, एंड लैक वैक्यूल्स, और अगर प्रेजेंट भी हैं तो वो स्मॉल और पेरिफेरल होंगे। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि वैक्यूल्स जो होते हैं वो स्टोरेज में काम करते हैं, हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था। ठीक है, याद है ना पिछला लेक्चर यार, बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, सारे सारे ऑर्गेनल्स हमने समझे थे। उसमें जो वैक्यूल्स हमने समझा था, मैंने बताया था वैक्यूल्स का जो एक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम होता है वो होता है स्टोरेज। ठीक है, वैक्यूल स्टोरेज करवाते हैं, लेकिन ये सेल्स हैं इनके पास स्टोरेज का टाइम ही नहीं है, इनको जल्दी जल्दी रैपिडली डिवाइड करना है, इसीलिए इनमें वैक्यूल्स प्रेजेंट नहीं होते हैं। अगर होते भी हैं तो छोटे से होते हैं, कहीं पेरीफेरी में पड़े हुए होंगे। ठीक है, तो ये हो गए हमारे basic features of meristematic tissue. ठीक है, चलो क्या पढ़ा हमने, हम वापस हमारे कंसेप्ट मैप पे आ गए हैं। plant tissues दो प्रकार के होते हैं, मेरिस्टेमेटिक होते हैं, परमानेंट होते हैं। मेरिस्टेमेटिक में हमने अपाइकल पढ़ लिया जो लेंथ बढ़ा रहा है एपेक्सिस की, श्याम भैया राम भैया। इंटरकैलरी मेरिस्टेम पढ़ लिया जो इंटरनोड्स की लेंथ बढ़ा रहा है। लेटरल मेरिस्टेम पढ़ लिया जो कि हमारी विड्थ बढ़ा रहा है, चौड़ाई बढ़ा रहा है, गर्थ बढ़ा रहा है। इस तरह से अगर प्लांट इंक्रीज होता है विड्थ में तो वो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है लेटरल मेरिस्टेम। ठीक है, समझ गए ये तीनों। अब हम आते हैं परमानेंट टिश्यू की तरफ। परमानेंट टिश्यू को अब हम समझेंगे, सिंपल परमानेंट को और कॉम्प्लेक्स परमानेंट को। ठीक है, देखो परमानेंट टिश्यूज दो प्रकार के, सिंपल हमारा पहला टाइप, और यहाँ आ जाता है कॉम्प्लेक्स। परमानेंट टिश्यूज में हमने क्या बताया था? परमानेंट टिश्यूज एक पर्टिकुलर फंक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ग्रोथ में काम नहीं आते हैं, लेकिन एक स्पेसिफिक फंक्शन को कर रहे होते हैं। हम अलग-अलग परमानेंट टिश्यूज और उनके स्ट्रक्चर और उनके फंक्शन को अब समझने वाले हैं, ठीक है। देखो, अगर सिंपल की बात करें तो वो होता है तीन प्रकार का। क्या होते हैं तीन प्रकार? ग्रीन अच्छा लग रहा था। पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा। अब इसको भी याद करने की ट्रिक बताती हूँ। पीएससी के एग्जाम्स होते हैं वैसे ही पीएससी ऐसे याद रखेंगे। पीएससी, पीएससी के एग्जाम्स, यूपीएससी वगैरह के एग्जाम्स होते हैं, स्टेट पीएससी के एग्जाम्स होते हैं ना, वैसे ही हम याद रखेंगे। सिंपल पीएससी सिंपल तो नहीं होता, लेकिन चलो सिंपल के टाइप्स कौन कौन से हो गए हमारे? हमने इस कंसेप्ट में आप में पढ़ा था ना, दो होते हैं, सिंपल होता है और एक कॉम्प्लेक्स होता है। उसमें सिंपल जो होता है उसको हम पीएससी से याद रखेंगे, पैरेन्काइमा, स्क्लेरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, ठीक है। याद करने का तरीका मैंने बता दिया। अब जो होता है कॉम्प्लेक्स, जो होता है कॉम्प्लेक्स हमारा दो प्रकार का होता है, एक होता है xylem और एक होता है phloem, ठीक है। ये दोनों मिलकर बनाते हैं हमारे वैस्कुलर टिश्यूज। क्या मतलब है ये वैस्कुलर टिश्यूज का, क्या है ये सब, सब समझेंगे अभी, ठीक है। आगे चलते चलते हम सबके स्ट्रक्चर, सबके फंक्शन समझने वाले हैं। चलो स्टार्ट करते हैं सिंपल परमानेंट टिश्यूज से। सिंपल परमानेंट टिश्यू किससे याद रखा था? पीएससी, ठीक है। पैरेन्काइमा हमारा सबसे पहला टिश्यू। पैरेन्काइमा में सबसे पहले हम याद रखेंगे कि this is the most abundant tissue. सबसे ज्यादा मिलने वाला जो टिश्यू होता है वो होता है हमारा पैरेन्काइमा, ठीक है। पैरेन्काइमा का जो मेजर मेजर फंक्शन होता है वो होता है स्टोरेज। क्या? पैरेन्काइमा का जो मेजर फंक्शन होता है स्टोरेज होता है। सबसे अबंडेंट प्रेजेंट होने वाला जो टिश्यू है वो है हमारा पैरेन्काइमा, ठीक है। स्टोरेज में हेल्प करता है और मैकेनिकल सपोर्ट भी देता है, ठीक है।
ऐसा कुछ दिखता है पैरेन्काइमा हमारा। अब इसमें क्या समझना ज़रूरी है कि ये सारे लाइव सेल्स होते हैं, ठीक है, डेड नहीं होते हैं, सारे के सारे लाइव सेल्स होते हैं और ये लूजली पैक्ड होते हैं। अब इसमें तो जगह तो दिख नहीं रही कि लूजली पैक्ड बोल दे कंपैरेटिवली, बाकी जब हम आगे पढ़ेंगे ना तो वो और ज़्यादा टाइटली पैक्ड होते हैं। लूजली पैक्ड का मतलब सेल्स के बीच में थोड़ा थोड़ा डिस्टेंस प्रेजेंट होता है, ठीक है। और large intercellular spaces, loosely packed हैं तो इंटरसेलुलर मतलब सेल सेल के बीच की जो जगह है बहुत ज़्यादा होगी, ठीक है, एज कंपेयर टू बाकी के टिश्यूज। इसमें ऐसा ज़्यादा दिख नहीं रहा है, लेकिन जो इंटरसेलुलर स्पेसेस होती है ना वो कंपैरेटिवली काफ़ी ज़्यादा होती है। क्या क्या होता है, स्टोरेज में हेल्प करता है, सबसे इंपॉर्टेंट काम, जैसे सेल में वैक्यूल हेल्प कर रहा था वैसे ही पैरेन्काइमा जो होता है, पैरेन्काइमेटस टिश्यू, वो हमारा स्टोरेज में हेल्प करता है, मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है। ये लाइव सेल्स होते हैं, इसमें इंटरसेलुलर स्पेसेस कंपैरेटिवली ज़्यादा प्रेजेंट होती हैं, लूजली अरेंज्ड सेल्स होते हैं, ठीक है। पैरेन्काइमा टिश्यू के दो टाइप्स होते हैं, एक टाइप होता है हमारा एरेनकाइमा और एक टाइप होता है हमारा क्लोरेनकाइमा। एरेनकाइमा का मतलब क्या? एरेनकाइमा उन प्लांट्स में प्रेजेंट होता है जो हाइड्रोफाइटिक प्लांट्स होते हैं। हाइड्रोफाइटिक प्लांट्स मतलब जो वाटर में प्रेजेंट होते हैं प्लांट्स, हम बेसिकली ऐसा बोल सकते हैं। वाटर में प्रेजेंट होने वाले जो प्लांट्स होते हैं उनमें जो टिश्यू होता है पैरेन्काइमेटस, उसको हम बोलते हैं एरेनकाइमा। एरेनकाइमा जो होता है उसमें ना ऐसे एयर स्पेसेस प्रेजेंट होती हैं, तो वो बुएंसी प्रोवाइड करते हैं, मतलब सेल को वाटर में, मतलब प्लांट को वाटर में रहने के लिए सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। This is present in hydrophytic plants. अगर हम बात करें हमारे क्लोरनकाइमा की, तो क्लोरन से कुछ याद आ रहा है? क्लोरन करके वर्ड अपन ने पढ़ा था, किसमें पढ़ा, पढ़ा था हमने? क्लोरोप्लास्ट पढ़े थे हमने, क्लोरोफिल पढ़ा था, वहीं से आया है क्लोरनकाइमा। किसमें हेल्प कर रहा है? फोटोसिंथेसिस में हेल्प कर रहा है। मैंने बताया था फोटोसिंथेसिस क्या होता है, conversion of light energy into food by the plants. Plants जैसे खाना बना रहे थे ना, उसमें हेल्प कर रहा था हमारा क्लोरनकाइमा, ठीक है। क्लोरनकाइमा में क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है, क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। ये हमने पढ़ा था वहां पे, प्लास्टिड्स में पढ़ा था हमने कि प्लास्टिड का एक प्रकार होता है, ठीक है, उसी में होता है क्लोरनकाइमा, ठीक है। क्लोरन का मतलब उसमें क्या होता है, क्लोरोप्लास्ट होता है। क्लोरनकाइमा जो होता है वो फोटोसिंथेसिस में हेल्प करता है, ठीक है। अब हमारा अगला वाला कौन सा है? अब हमारा अगला आता है कॉलनकाइमा।
कॉलनकाइमा ऐसे सेल्स होते हैं जो प्रोवाइड करते हैं फ्लेक्सिबिलिटी, ठीक है। फ्लेक्सिबिलिटी कैसे? जैसे सपोज एक स्टेम है, ठीक है, उसमें से ऐसे पत्ती निकल रही है, तो उस पत्ती को ऐसे ऐसे वो झूलती है ना हवा में, झूल क्यों रही है हवा में, एक जगह स्टैटिक तो है नहीं। अगर ऐसे पत्ती निकली हुई है तो वो हल्की से झूल रही होती है हवा में, ऐसे ऐसे बेंड हो रही होती है। ये जो बेंड हो रहा होता है ना, उसको बोलते हैं फ्लेक्सिबिलिटी, और वो किसकी वजह से होती है? कॉलनकाइमा की वजह से होती है। सपोज एक स्टेम को हमने उसकी पतली सी परत निकाली, जो ग्रीन परत होती है, उसके नीचे एक वाइट परत जो प्रेजेंट होती है ना, वो होते हैं कॉलनकाइमेटस टिश्यूज जो प्रोवाइड करते हैं फ्लेक्सिबिलिटी। क्या बोला मैंने? कॉलनकाइमा टिश्यूज प्रोवाइड करते हैं फ्लेक्सिबिलिटी। स्क्रीन के दूसरी साइड बैठे तो हो, साथ में बोलते भी रहो, याद रहेगा। मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं और फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में ये भी लाइव सेल्स होते हैं, पैरेन्काइमेटस टिश्यू की तरह ये भी लाइव सेल्स होते हैं। उसके बाद में आता है these cells are thickened at the corners. अब ये कुछ नया है, ठीक है। ये थिकनिंग दिख रही है यार, यहाँ पे ग्रीन ग्रीन सेम हो जाएगा, देखो येलो भी नहीं, ये जो थिकनिंग दिख रही है ना सेल के बॉर्डर्स पे, ये एक स्पेशल फीचर हो गया इसका जो पैरेन्काइमेटस से इसको अलग कर रहा है, ठीक है। सेल्स होते हैं थिक एंड कॉर्नर्स पे, और यहाँ पे लिटिल इंटरसेल्यूलर स्पेस होती है। ज़्यादा इंटरसेल्यूलर स्पेस किसमें थी? पैरेन्काइमा में थी। इसमें कंपैरेटिवली कम इंटरसेल्यूलर स्पेस होगी, अलग अलग सेल्स के बीच में स्पेस कम होगी, थोड़ा भर के रखे होंगे, ठीक है। उसके बाद में हमारा अगला आ जाता है स्क्लेरेन्काइमा। अब ये जो स्क्लेरेन्काइमा होता है ना, ये होता है हमारे डेड सेल्स। बाकी दोनों हमने पढ़े लाइव सेल्स होते हैं, जिंदा होते हैं। ये हमारे होते हैं डेड सेल्स क्योंकि ये प्रोवाइड करते हैं हार्डनेस, ठीक है। अब इसका एक एग्जाम्पल बता देती हूँ तो हमें थोड़ा इजीली समझ में आ जाएगा। कोकोनट का जो हस्क होता है, जो उसके आउटर ही जो वो ब्राउन कलर का एक ऐसा रेशे जैसा जो कवरिंग होता है ना, उसको बोलते हैं हस्क, ठीक है। वो बना होता है स्क्लेरेन्काइमा का, हार्डनेस प्रोवाइड करता है, डेड सेल्स होते हैं उसमें, ठीक है। ये देखो लॉन्ग नैरो सेल्स होते हैं जिनकी वॉल्स थिकन्ड होती हैं ड्यू टू लिग्निन। ये है डबल स्टार लगाने वाला पॉइंट। इसमें प्रेजेंट होता है लिग्निन जो वॉल्स को थिक ऐसे कर देता है, उनकी वॉल पे ये प्रेजेंट होता है। लिग्निन क्या होता है? लिग्निन एक ना सीमेंटिंग सब्सटेंस होता है, ठीक है, ऐसे समझ सकते हैं, एक सीमेंटिंग टाइप का सब्सटेंस होता है जो हार्डनेस प्रोवाइड करता है, ठीक है, हार्डनेस प्रोवाइड करता है। इसी की वजह से हमारा स्क्लेरेन्काइमा हार्डनेस प्रोवाइड करता है, ठीक है। ये क्वेश्चन आया था कि लिग्निन इन तीनों में से, इन तीनों सिंपल परमानेंट टिश्यूज में से किसमें लिग्निन प्रेजेंट होता है, आंसर गया था स्क्लेरेन्काइमा। अगर हम ये समझ लेंगे कि इन तीनों के अलग अलग फंक्शंस क्या होते हैं तो हमारे लिए आंसर देना ईजी हो जाएगा ना, है ना। इसीलिए तीनों के स्ट्रक्चर और फंक्शन को दिमाग में बनाते हुए चलो, विजुअलाइज करते हुए चलो, ठीक है।
नो इंटरसेलुलर स्पेसेस, मतलब इंटरसेलुलर स्पेसेस की अगर हम बात करें कमी होती जा रही है। इंटरसेलुलर स्पेसेस को अच्छे से और कैसे समझा सकते हैं? सपोज हमने आ, एक जार लिया, ठीक है, एक जार में हमने बहुत सारी बॉल्स डाल दी, उन बॉल्स के बीच का जो स्पेस होगा उसको हमने बोला इंटरसेलुलर स्पेस, ठीक है। अब इसमें सबसे ज़्यादा इंटरसेलुलर स्पेस थी कॉलेनकाइमा में, उससे थोड़ी कम स्क्लेरेनकाइमा में थी ही नहीं, क्योंकि स्क्लेरेनकाइमा को तो हार्डनेस का काम करना है, ठीक है, हार्डनेस का काम करना है तो उसमें स्पेसेस होंगी नहीं, बहुत टाइटली पैक्ड होंगे सेल्स, डेड सेल्स बहुत टाइटली पैक्ड होंगे, जिनके अराउंड क्या होगा, लिग्निन प्रेजेंट होगा जो हार्डनेस में हेल्प करेगा, ठीक है। चलो ये रहा हमारा कोकोनट हस्क जो मैंने बताया ना, किसका एग्जाम्पल था, क्लासिक एग्जाम्पल ऑफ स्क्लेरेनकाइमा। कैसे याद रखे थे हमने सिंपल परमानेंट टिश्यूज, याद करो पीएससी से याद रखे थे। पीएससी इतना सिंपल नहीं था, फिर भी हमने पीएससी को सिंपल उसमें सिंपल परमानेंट टिश्यूज में डाला, ठीक है, ऐसे याद रखेंगे। पैरेन्काइमा, स्क्लेरेनकाइमा, कॉलेनकाइमा। पैरेन्काइमा के दो टाइप्स कौन कौन से पढ़े थे? एरेनकाइमा पढ़ा था, क्लोरनकाइमा। क्लोरनकाइमा और कॉलेनकाइमा में देखो कंफ्यूज मत होना। पैरेन्काइमा का टाइप था एक क्लोरनकाइमा, ठीक है, और ये पीएससी में जो सी था ये था कॉलेनकाइमा। इस इन दोनों में कंफ्यूज मत होना। क्लोरनकाइमा, क्लोरन, क्लोरन से याद रखना क्लोरोफिल था इसमें, ठीक है, क्लोरोफिल था तो फोटोसिंथेसिस में हेल्प करवाएगा, और कॉलेनकाइमा जो था हमारा वो हमें प्रोवाइड कर रहा था फ्लेक्सिबिलिटी, ठीक है, याद रखना, अलग अलग हैं। चलो अब आने वाले हैं हम कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यूज के ऊपर। कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यूज क्या होते हैं? कॉम्प्लेक्स में दो चीजें पढ़ने को मिलेंगी हमें, एक xylem और एक phloem. मैंने ये बताया था कि जो xylem और phloem होते हैं ना, ये मिलकर बनाते हैं हमारा, यहाँ पे ऐसे ही लिख दूं, वैस्कुलर टिश्यू। अब वैस्कुलर टिश्यू का मतलब क्या होता है? देखो जैसे हमारा ये हाथ है, हाथ के अंदर हमारे बहुत सारे नर्व्स प्रेजेंट होती हैं, है ना। अब वैसे ही प्लांट्स में ऐसे नर्व लाइक स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं जिसको वेस्कुलर टिश्यू बोलते हैं। इनका काम होता है पानी या खाने या मिनरल्स, न्यूट्रिएंट्स वगैरह इन सबको एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाना, ठीक है। वैस्कुलर टिश्यूज का काम होता है transport of either water, minerals, food, ठीक है, ये काम होता है हमारा। इसी में आते हैं xylem और phloem, ठीक है। अब समझाती हूँ, ये xylem हमारा ब्लू में दिख रहा है, मतलब ब्लू होता है हमारा पानी, वाटर और मिनरल्स इनको ट्रांसपोर्ट करता है xylem. अब पानी कहाँ से जाता है प्लांट में? पानी जाता है रूट से, हम रूट्स में पानी डालते हैं। आ, याद आ रहा है रूट्स में पानी जाता है जो एब्जॉर्ब होता है उसके प्रोसेस को हमने क्या बोला था पिछले लेक्चर में? हमने बोला था क्या, ये बता रहा आप कमेंट्स में, ठीक है। कमेंट्स में क्या बताओगे कि जब पानी रूट में डाला था तब सेल्स ने उसको जिस तरह से एब्जॉर्ब किया था उस प्रोसेस को हमने क्या बोला था, ठीक है। अब जो वाटर और मिनरल्स हम डाल रहे हैं, हम पानी डाला, रूट ने एब्जॉर्ब किया, फिर वो गया ऊपर हर सारे लीव्स के पास में, ठीक है, जहाँ पे भी पानी की ज़रूरत है। मतलब ये सिर्फ एक ही डायरेक्शन में जा रहा है, नीचे से ऊपर जा रहा है, इसीलिए जो xylem होता है उसका ट्रांसपोर्ट होता है हमारा यूनिडायरेक्शनल। पानी तो एक ही डायरेक्शन में जा रहा है ना, नीचे से ऊपर जा रहा है, ऊपर से पानी नीचे कैसे आएगा, है ना। रूट्स में ही डालते हैं हम पानी, तो रूट से जो अलग अलग लीव्स तक जा रहा है ना पानी, उसको हमने बोला यूनिडायरेक्शनल ट्रांसपोर्ट, ठीक है। और इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है हमारा xylem. लेकिन अगर हम बात करें phloem की, तो phloem में किस तरह से याद रख सकते हैं? phloem फ, फ हो रहा है तो यहाँ पे food, phloem is responsible for the transport of food. अब फूड कौन बनाता है? पत्तियां बना रही हैं अलग अलग, पत्ती तो ऊपर भी हो सकती है प्लांट में, पत्ती तो नीचे भी हो सकती है। तो ऊपर की पत्ती से भी नीचे अगर खाना आ रहा है या नीचे की पत्ती से भी ऊपर खाना जा रहा है, तो दोनों डायरेक्शंस में हो रहा है ट्रांसपोर्ट, ठीक है। नीचे से ऊपर भी जा रहा है, ऊपर से नीचे भी आ रहा है, ठीक है। ऐसे ही ट्रांसपोर्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है हमारा phloem. मतलब phloem is responsible for bidirectional transport, ठीक है। क्या डिफरेंस हुआ? Xylem is responsible for the transport of water and minerals, phloem is responsible for the transport of फ से phloem, फ से फूड, ठीक है। और खाना तो नीचे वाली पत्ती से ऊपर भी जा सकता है, ऊपर वाली पत्ती से नीचे भी आ सकता है, बाय डायरेक्शनल, ठीक है। चलो अब कॉम्प्लेक्स है इसलिए इसमें चार कंपोनेंट्स हैं। क्या क्या? ट्रेकीड्स, वेसल्स, पैरेन्काइमा और फाइबर्स, ठीक है। सबके फंक्शन समझते हुए चलते हैं इनको, लेकिन पहले याद रखो। स्पेशल क्या? टीवी, टीवी से हम ये याद रखेंगे। और इसको कैसे याद रख सकते हैं? पैरेन्काइमा और फाइबर्स तो हमें phloem में भी मिलने वाले हैं, तो इसको याद रखने की जरूरत नहीं है। इसमें जो स्पेशल है वो होता है ट्रेकीड्स और वेसल्स। कैसे याद रखेंगे? टीवी, ठीक है, ऐसे याद रख लेना। स्क्रीन के उस साइड से बोलते रहो, अभी भी बोल रही हूँ। xylem के चार कंपोनेंट्स कौन कौन से हो गए? ट्रेकीड्स हो गए, वेसल्स हो गए, पैरेन्काइमा हो गया और फाइबर हो गया। सबके फंक्शंस अब हम समझते हैं, ठीक है। xylem में सबसे पहले, अब xylem का एक स्पेशल फीचर क्या है कि यह मोस्टली डेड सेल्स का बना होता है, ठीक है। मोस्टली जो xylem होता है वो डेड सेल्स का बना होता है। xylem किसमें हेल्प कर रहा था? वाटर और मिनरल्स के ट्रांसपोर्ट में हेल्प कर रहा था।
यूनिडायरेक्शनल ट्रांसपोर्ट था, एक ही डायरेक्शन में रूट से लेकर ऊपर लीव्स तक, ठीक है। अब ट्रेकीड्स और वेसल्स की अगर हम बात करते हैं, कलर चेंज कर लेते हैं। ट्रैकीड्स और वेसल्स जो होते हैं उनका एक ब्रॉड ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होता है, मोटे मोटे ट्यूब जैसे स्ट्रक्चर्स होते हैं जो पानी को ले जाने में काम करते हैं वर्टिकली। ऐसे ट्यूब्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, ऐसे ट्यूब्स, ठीक है, वर्टिकली ले जा रहे हैं। अब ऐसे ट्यूब्स प्रेजेंट होंगे तो वर्टिकली ले जाएंगे पानी। ट्रेकिड्स और वेसल्स जो होते हैं वो वर्टिकली ले जाने में काम करते हैं वाटर और मिनरल्स को, ठीक है। अब आता है हमारा पैरेन्काइमा। पैरेन्काइमेटस टिश्यू का मैंने एक बेसिक वो क्या बताया था, उसका जो मेजर फंक्शन होता है वो होता है स्टोरेज। xylem पैरेन्काइमा का, तो वो उसका भी यहाँ पे भी फंक्शन यही होगा, ठीक है, stores food and helps in transport of water horizontally. अब ये क्या है, स्टोर्स फूड तो था ही, स्टोरेज में तो पैरेन्काइमा का काम होता ही है, साथ में हॉरिजॉन्टल जो ट्रांसपोर्ट होता है, इस डायरेक्शन में जो ट्रांसपोर्ट, ऐसे आया पानी और ऐसे जाना है, तो हॉरिजॉन्टली जो ट्रांसपोर्ट होगा ना उसमें हेल्प करेगा हमारा पैरेन्काइमा। जो ट्रेकिड्स और वेसल्स थे वो तो ऐसे ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स थे, वो हेल्प कर रहे थे वर्टिकल ट्रांसपोर्ट में। हॉरिजॉन्टल अगर ट्रांसपोर्ट होगा तो उसमें हेल्प कर रहा है पैरेन्काइमा। पैरेन्काइमेटस का एक और फंक्शन था जो सबसे मेजर था, स्टोरेज, ठीक है, दो काम हो गए, स्टोरेज और हॉरिजॉन्टल ट्रांसपोर्ट। उसके बाद आता है हमारा fibres. Fibres are supportive in function. ऐसे रेशे जैसे होते हैं फाइबर्स, सिर्फ सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं और उनका कोई काम नहीं है, ठीक है। लेकिन अब एक चीज जिससे क्वेश्चन आता है, आया है, आ सकता है, क्या कि only parenchyma are the living cells. मैंने बताया था ना पैरेन्काइमेटस टिश्यू जो होता है वो लाइव सेल्स का बना होता है, इसीलिए xylem में चारों कंपोनेंट्स, चारों कंपोनेंट्स कौन से, टीवी से याद रखा था, ट्रेकीड्स, वेसल्स, पैरेन्काइमा, फाइबर्स। इसमें सिर्फ पैरेन्काइमा ही ऐसा है जो कि बना हुआ है हमारा लिविंग सेल्स से, बाकी जो सारे हैं वो सारे हैं हमारे डेड सेल्स के बने हुए, ठीक है। चलो अब हम आते हैं phloem की तरफ। फ से phloem, फ से फूड, फूड के ट्रांसपोर्ट में हेल्प करता है हमारा phloem. बाय डायरेक्शनल होता है क्योंकि पत्ती ऊपर भी हो सकती है, पत्ती नीचे भी हो सकती है, ऊपर से ऐसे नीचे भी खाना आ सकता है, नीचे से ऊपर भी खाना जा सकता है। phloem फूड के ट्रांसपोर्ट में हेल्प कर रहा था, बाय डायरेक्शनल था।
ठीक है, phloem के भी चार कंपोनेंट्स होते हैं। एक होता है sieve elements, companion cells, fibres और पैरेन्काइमा तो xylem, xylem में भी थे। ठीक है, चलो आ, इसको, इसको ठीक है अब याद ही रख लो। सीव एलिमेंट्स जो होते हैं, कंपेनियन सेल्स को समझते हैं हम। चलो, कंपेनियन का मतलब क्या होता है? कंपेनियन मतलब साथी, साथ देता है सीव एलिमेंट्स का। क्या बताया? phloem के चार कंपोनेंट्स होते हैं, sieve elements, companion cells, fibres और पैरेन्काइमा। फाइबर्स और पैरेन्काइमा तो xylem में भी प्रेजेंट था, सिर्फ इन दोनों को याद रखना है। इन दोनों में भी सीव एलिमेंट्स को हेल्प करने वाला होता है कंपेनियन सेल्स। कंपेनियन का मतलब होता है साथी, साथ दे रहा है सीव एलिमेंट्स के फंक्शन को। ठीक है, चलो सबके फंक्शंस को हम समझते हैं। देखो phloem, it is made up of living cells. अब यहाँ पे डिफरेंस आ जाता है यार, क्या xylem में मोस्टली डेड सेल्स थे, ठीक है। अब ये जो डेड सेल्स थे इसमें सिर्फ एक अकेला पैरेन्काइमा था जो लिविंग था, राइट। लेकिन अगर हम phloem की बात करें तो इसमें लिविंग सेल्स ज्यादा प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, it is for the movement of food bidirectionally, ये भी क्लियर है। अब सीव ट्यूब्स का क्या फंक्शन होता है? सीव ट्यूब जैसे ट्रेकीड्स और वेसल हेल्प कर रहे थे ना वाटर मिनरल्स के मूवमेंट में, वैसे ही होता है सीव ट्यूब्स। ट्यूब्स हैं जो फूड के मूवमेंट में हेल्प कर रहे हैं। कंपेनियन सेल्स क्या होते हैं? Facilitate the function of sieve tubes. Facilitate का मतलब साथ दे रहे हैं, सीव ट्यूब्स के काम को इजी कर रहे हैं कंपेनियन सेल्स। साथ ही फाइबर्स की बात करें तो ये प्रोवाइड करते हैं flexibility to the phloem. Flexibility support कौन प्रोवाइड कर रहा है? फाइबर्स प्रोवाइड कर रहे हैं। और पैरेन्काइमा की अगर बात करें तो ये तो स्टोर ही करता है। इसका फंक्शन क्या बताया था? पैरेन्काइमा का हमेशा फंक्शन क्या होता है? स्टोरेज होता है, स्टार्च और प्रोटीन्स को स्टोर करता है। अब इसमें जो डबल स्टार वाला पॉइंट है वो ये है कि सिर्फ फाइबर्स जो होते हैं ना वो होते हैं डेड, बाकी सब होते हैं लिविंग। क्या समझा हमने? xylem में सिर्फ पैरेन्काइमा जिंदा था, phloem में सिर्फ फाइबर्स डेड हैं। डबल स्टार वाला पॉइंट है। बार बार बोल रही हूँ, मेरे साथ में रिपीट करते हुए चलिए इन सब चीज़ों को, जिससे अभी ही याद हो जाए, बाद में टाइम वेस्ट हमें नहीं करना है। ठीक है, चलो सॉरी, कॉम्प्लेक्स परमानेंट tissues मैंने बताया, xylem और phloem. ठीक है, xylem किस में हेल्प कर रहा था? वाटर और मिनरल्स के मूवमेंट में हेल्प कर रहा था। phloem किस में हेल्प कर रहा था? फूड के ट्रांसपोर्ट में हेल्प कर रहा था। ठीक है, अब, अब आते हैं यार हम क्वेश्चंस की तरफ। कंसेप्ट मैप को एक बार वापस अपने दिमाग में चला लो। क्या था कंसेप्ट मैप में? हमारा प्लांट टिश्यू था। प्लांट टिश्यू होता है हमारा दो तरह का, ठीक है, एक होता है मेरिस्टेमेटिक और एक होता है परमानेंट। मेरिस्टेमेटिक किसमें हेल्प कर रहा था? सिर्फ ग्रोथ में हेल्प कर रहा था, सिर्फ ग्रोथ था उसका काम। अगर हम परमानेंट की बात करें तो परमानेंट का काम एक स्पेशलाइज्ड फंक्शन परफॉर्म करना होता है, वो ग्रोथ नहीं करता है। मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज जो होते हैं वो डिफ्रेंशिएट हो जाते हैं। डिफ्रेंशिएट का मतलब अपना फॉर्म बदल देते हैं, बच्चा काम करने लग गया है, सिर्फ ग्रोथ नहीं कर रहा है, परमानेंट में कन्वर्ट हो गया है, परमानेंट में स्पेशलाइज्ड फंक्शन करता है। मेरिस्टेमेटिक डिफ्रेंशिएट होकर करने लगा, परमानेंट का काम एक स्पेसिफिक फंक्शन, ठीक है। मेरिस्टेमेटिक में हमने तीन टाइप्स पढ़े थे। क्या हमने यूज किया था? मेल हमने यूज किया था। मेल में M for meristematic, A for apical, जो लेंथ में हेल्प कर रहा था, लेंथ की ग्रोथ में, मतलब लेंथ इंक्रीज करने में हेल्प कर रहा था, उसको हमने बोला था प्राइमरी ग्रो, प्राइमरी ग्रोथ। अपाइकल में शूट अपाइकल मेरिस्टेम होता है, रूट अपाइकल मेरिस्टेम होता है, ठीक है, श्याम भैया और राम भैया। फिर हमने पढ़ा एम ए I L में आई पढ़ा, इंटरकैलरी पढ़ा। Intercalary was responsible for the growth of internodes, दो नोड्स के जो, अ, गैप होता है जो बीच में उनके, उसको हमने बोला था इंटरनोड। उसी की लेंथ बढ़ाने में काम कर रहा था हमारा इंटरकैलरी मेरिस्टेम। उसके बाद में हमने पढ़ा L, L for lateral meristem. Lateral meristem responsible था सेकेंडरी ग्रोथ के लिए, लेटरली प्रेजेंट था, विड्थ को बढ़ा रहा था, गर्थ को बढ़ा रहा था, उसको हमने बोला था लेटरल। ये हमारे हो गए थे सिंपल वाले। उसके बाद में हमने पढ़ा सिंपल नहीं, सॉरी, ये हमारे हो गए थे मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, ठीक है। उसके बाद में हम गए थे परमानेंट की तरफ। परमानेंट के भी दो प्रकार थे, एक हो जाता है सिंपल, एक हो जाता है कॉम्प्लेक्स। सिंपल वाला जो था, सिंपल क्या नहीं होता है, पीएससी सिंपल नहीं होता है, ठीक है। उसमें पी से क्या था, पैरेन्काइमा, एस से क्या था, स्क्लेरेन्काइमा, सी से क्या था, कॉलनकाइमा। ये हमने पढ़ा था। पैरेन्काइमा हमें हेल्प कर रहा था स्टोरेज में, कॉलनकाइमा हमें हेल्प कर रहा था फ्लेक्सिबिलिटी देने में, जो ऐसे ऐसे स्टेम्स लहराती हैं, फ्लेक्सिबिलिटी होती है, वो होती है कॉलनकाइमा की वजह से। स्क्लेरेन्काइमा हार्डनेस प्रोवाइड कर रहा था, स्क्लेरेन्काइमा में लिग्निन प्रेजेंट होता है, कोकोनट हस्क उसका एग्जाम्पल था। उसके बाद में हम गए थे कॉम्प्लेक्स की तरफ। कॉम्प्लेक्स में हमने पढ़ा था xylem, phloem. xylem किसमें हेल्प कर रहा था, वाटर और मिनरल्स के ट्रांसपोर्ट में हेल्प कर रहा था। वाटर हम डालते हैं रूट्स में, पानी जाता है ऊपर, यूनिडायरेक्शनल, यूनिडायरेक्शनल ट्रांसपोर्ट होता है। उसमें सिर्फ पैरेन्काइमा ऐसा था जो लिविंग था, बाकी सब डेड थे। और अगर हम बात करते हैं हमारे phloem की, तो फ से phloem, फ से फूड था, ठीक है, वो हेल्प कर रहा था जो पत्तियां प्रेजेंट होती हैं एक जगह से दूसरी जगह तक खाना पहुंचाने में, ठीक है, सोर्स से लेकर सिंक तक। सोर्स मतलब जहां खाना बन रहा है, सिंक मतलब जहां पहुंचना है। बाय डायरेक्शनल मूवमेंट हो रहा था, उसको हमने बोला था phloem. phloem में लिविंग होते हैं सारे सेल्स एक्सेप्ट द फाइबर्स। सारे रिवीजन हो गया, सब अच्छे से याद हो गया। टर्मिनोलॉजीज हैं, दिमाग में रखना, इमेजिन करते हुए चलना, विजुलाइज करना, चीज़ें याद रहेंगी। अब हम देखते हैं कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जिससे हमें ये आइडिया लगेगा कि क्वेश्चंस किस प्रकार के आते हैं, हमें किस तरह से पढ़ाई करनी है, फंस रहे हैं कि नहीं फंस रहे हैं क्वेश्चंस। पहला question, which one of the following statements about meristematic tissues of plants is correct? Meristematic. Options देखते हैं। These are dead tissues from wood. Dead tissues देखते ही हमने इस ऑप्शन को काट दिया। क्या बोला था? मेरिस्टेमेटिक सेल्स ग्रोथ में हेल्प करते हैं, जल्दी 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 डिवाइड करना है तो डेड तो हो ही नहीं सकते। परमानेंट टिश्यू लिविंग और डेड दोनों हो सकते हैं, लेकिन मेरिस्टेमेटिक हमेशा लिविंग होगा। उसके बाद में आता है they provide flexibility to the plant due to their thickened walls. Thickened walls देखते ही हमने कैंसिल कर दिया। भैया थिकेंड वॉल्स नहीं थी इसमें, पतली पतली वॉल्स थी जिससे ज़्यादा जगह मिल पाए हम लोगों को काम करने के लिए, ये पढ़ाया था। They are present in the bark of the tree only. नहीं, सारे रीजन्स जहाँ ग्रोथ होती है वहाँ होते हैं, और बार्क तो वैसे भी डेड होता है, छाल होती है वो तो डेड सेल्स की बनी होती है। सर रॉबर्ट हुक ने देखा था ना बार्क, क्या देखा था उन्हें? डेड सेल्स देखे थे ना, क्योंकि लिविंग सेल्स की डिस्कवरी तो सर एंटन वन ल्यूवेनहॉक ने की थी। पिछला वाला लेक्चर देख, अगर देखा होगा अच्छे से तो सब समझ में आ रहा होगा मैं क्या बोल रही हूँ। उसके बाद फोर्थ ऑप्शन आता है growth occurs in plants due to division of cells in these tissues. Absolutely correct. Meristematic का मतलब हमने समझ के ही रखा था ग्रोथ, मेरिस्टेमेटिक मतलब ग्रोथ, ग्रोथ हो रही है तो वो हो रही है मेरिस्टेमेटिक की वजह से। ठीक है, ये क्वेश्चन बन गया। चलो अगला क्वेश्चन, फिर से मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज के ऊपर question. Meristematic tissues are found in only stems of the plant. Ram भैया कहाँ जाएंगे? राम भैया रूट अपाइकल मेरिस्टेम रूट्स में भी तो था, cancel. Both roots and stems हो सकता है, लेकिन और भी जगह ग्रोथ होती है, ठीक है, तो ये भी cancel. In all growing tips of the plant body, absolutely correct. Only roots नहीं, श्याम भैया कहाँ जाएंगे? मतलब हर जगह। अब स्टेम्स और रूट्स के सिवा गर्थ भी तो इंक्रीज हो रही थी, इसीलिए इन ऑल ग्रोइंग प्लांट्स। ठीक है, समझते आ रहा है ना? चलो, the chief function of vessels. Vessels कहाँ पढ़ा था? टीवी कहाँ पढ़ा था? ट्रेकीड्स और वेसल्स xylem में। Option A to translocate food material, नहीं xylem का काम नहीं था ये। To conduct water and mineral salts, absolutely correct. Xylem का पार्ट थे वेसल्स, टीवी से हमने याद रखा था। काम क्या था? To conduct water and mineral salts. अगर सपोर्ट की बात करेंगे तो सपोर्ट तो हमारा पैरेन्काइमा दे रहा था, ठीक है, इसलिए ये भी cancel, all of the above तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। Next question, dead element present in phloem. मैंने बोला था ना इंपॉर्टेंट है, phloem में सारे लिविंग होते हैं, सिर्फ एक ही डेड होता है, कौन सा होता है?
फाइबर्स। phloem में सारे लिविंग होते हैं, सिर्फ एक डेड होता है, कौन सा होता है? फाइबर्स होते हैं। लेकिन अगर हम xylem की बात करेंगे तो xylem में सारे डेड होते हैं, सिर्फ एक जीवित होता है, वो होता है पैरेन्काइमा। पैरेन्काइमा का मेजर फंक्शन क्या था? कमेंट्स में बता दो। चलो अब girth of the stem is increase due to, girth मैंने बताया था क्या, गर्थ मतलब मोटाई में बढ़ना, मोटाई में बढ़ने को हमने क्या बोला था? सेकेंडरी ग्रोथ, ठीक है। गर्थ किससे बढ़ रही थी? अपाइकल मेरिस्टेम क्या कर रहा था? अपाइकल मेरिस्टेम में हमने दो भाई पढ़े थे, राम भैया श्याम भैया, क्या कर रहे थे? ये तो लेंथ बढ़ाने में हेल्प कर रहे थे सिर्फ प्लांट की, रूट की और स्टेम, रूट की और शूट की, है ना। तो ये ऑप्शन तो कैंसिल हो गया। लेटरल मेरिस्टेम करेक्ट। यार ऐसे याद रख लेना, गर्थ ऐसे ही तो इंक्रीज होगी ना, मोटाई ऐसे ही इंक्रीज होगी। और यहाँ पे लेटरली प्रेजेंट, लेटरली प्रेजेंट कौन होता है? लेटरल मेरिस्टेम ही प्रेजेंट होगा ना, लेटरली, लेटरल आंसर गया, ठीक है। इंटर कैलरी इंटरनोड्स में हेल्प करता है, वर्टिकल नो। चलो next question, which of the tissue has dead cells? चलो ऑप्शंस देखते हैं। पैरेन्काइमा बिल्कुल नहीं, इसमें लाइव सेल्स थे, है ना, और ये किसमें हेल्प कर रहा था? ऑप्शन में बताना था, मैंने बताया था कमेंट्स में। स्क्लेरेन्काइमा, स्क्लेरेन्काइमा का मैंने क्या एक एग्जांपल बताया था? कोकोनट हस्क बताया था। कोकोनट हस्क से हमें क्या याद आता है? डेड, डेड था, ठीक है। लिग्निन प्रेजेंट होता है। रुक जाओ एक सेकेंड, स्टार, ठीक है। इसके बाद में कॉलन कायमा, कॉलन कायमा भी लिविंग सेल्स थे, किस में हेल्प कर रहे थे? फ्लेक्सिबिलिटी, एपिथेलियल टिश्यू नहीं, ठीक है। इसके बाद में आता है a tissue is a group of cells which are, options देखते हैं। Similar in origin, correct. Dissimilar in form and function, नहीं बाबा, फंक्शन में तो सिमिलर ही होंगे ना। Next dissimilar in origin, starting से ही गलत हो गया। डिसिमिलर इन ओरिजिन, अरे फिर से गलत, क्या बचा? Similar in origin, form, function, correct. समझ में आ गया क्या थे? Similar in origin, form and function. चलो ठीक है, अब next question, various functions like photosynthesis, storage are performed by. देखते हैं ध्यान से, फोटोसिंथेसिस भी कर रहा है, स्टोरेज भी कर रहा है, ऐसा कौन था? पहला ऑप्शन स्क्लेरेन्काइमा। स्क्लेरेन्काइमा तो भैया डेड था, सिर्फ सपोर्ट में हेल्प कर रहा था, कोकोनट हस्क एग्जाम्पल था, हार्डनेस प्रोवाइड कर रहा था।
तो ये तो ऑप्शन नहीं है, ठीक है। पैरेन्काइमा यही तो था, इसका ही तो एक एग्जाम्पल था हमारा, क्या था? क्लोरनकाइमा। मैंने बताया था ना क्लोरनकाइमा को कॉलनकाइमा से याद रखना, हाँ सॉरी क्लोरोफिल से याद रखना, कॉलनकाइमा तो अलग था, कंफ्यूजन नहीं करना है, ठीक है। पैरेन्काइमा का एक टाइप था क्लोरनकाइमा जो हेल्प कर रहा था फोटोसिंथेसिस में और स्टोरेज में। करेक्ट आंसर गया हमारा पैरेन्काइमा, ठीक है। चलो यहाँ तो क्वेश्चंस खत्म हो गए। चलिए, तो हमने आज plant tissues को कवर किया है। सबसे पहले हमने समझा कि टिश्यूज़ क्या होते हैं। टिश्यूज़ वो होते हैं जो एक सेल का ग्रुप होता है, जो सिमिलर होता है फंक्शन में, स्ट्रक्चर में, ओरिजिन में। ये बताया था कि अगर मैंने अलग अलग जगह से एक एक सेल निकाल लिया, स्टमक से एक सेल निकाल लिया, लंग से एक सेल निकाल लिया, बालों से एक सेल निकाल लिया, उनको हमने ग्रुप किया तो उनको हम टिश्यू नहीं बोल सकते। सेल्स का ग्रुप तो वो भी है, लेकिन सिमिलर नहीं है ना फंक्शन स्ट्रक्चर में, तो नहीं। ये था टिश्यू, ठीक है। टिश्यू हमने समझा। फिर हमने समझा प्लांट्स और एनिमल tissues के बीच में क्या डिफरेंस होता है, क्यों डिफरेंस होता है, ठीक है। प्लांट के अलग अलग tissues को हमने समझा, कंसेप्ट में आपको दिमाग में रखेंगे, बहुत अच्छे से दिमाग में बिठा लेंगे, दो तीन बार अच्छे से देखोगे अपने आप याद रह जाएगा। सबका अलग अलग स्ट्रक्चर पढ़ा, फंक्शन पढ़ा, है ना, क्वेश्चंस देखे, ये सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस थे, ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं। अब अगर हमने स्ट्रक्चर और फंक्शन को अच्छे से समझ लिया तो हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगा क्वेश्चंस को करना, आसानी से बहुत अच्छे नंबर मिल पाएंगे यार। अच्छे से पूरे लेक्चर को वापस देख लेना, तीन से चार क्वेश्चन बनने ही हैं, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे एनिमल tissues कि एनिमल्स में कौन कौन से डिफरेंट काइंड ऑफ tissues रहते हैं, उनका स्ट्रक्चर कैसा रहता है, उनका फंक्शन कैसा रहता है, ठीक है। चलिए आप अच्छे से नोट्स बना लीजिएगा, अच्छे से स्लाइड्स को देख लीजिएगा, क्वेश्चन सॉल्व करिएगा, ठीक है। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। वंदे मातरम।